हेलो दोस्तों, RK Mix Entertainment channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं mother's डे जो कि एक माता माँ का दिन होता है, वह कब मनाया जाता है, भारत में यह कब मनाया जाता है, क्यों मनाया जाता है, इसके पीछे क्या कहानी है, कैसे मनाया जाता है, ये सारी जानकारी क्या आप जानते हैं? अगर नहीं जानते दोस्तों तो इस वीडियो में मैं आपको यह एक एक जानकारी देने वाला हूँ। मगर दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों, और लेट ना करते हुए आप ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, भगवान हर जगह नहीं हो सकता है और इसलिए उसने माताओं को बनाया। मातृत्व को सलाम करने के लिए, समाज में माताओं के प्रभाव को बढ़ाने के लिए, बच्चों को मातृत्व बंधन बढ़ाने के लिए मातृ दिवस मनाया जाता है, जिसे इंग्लिश में mother's डे बोला जाता है। माँ प्रकृति का सबसे अच्छा उपहार है। यह उन विरासतों, समाज के पहलुओं और उन चुनौतियों के बारे में सोचने का समय है जिनका सामना माँ रोज करती है। माँ जीवन भर एक रक्षक होने के नाते अपने बच्चों से बिना शर्त प्यार करती है। सबसे अच्छी दोस्त और हर परिस्थिति में वह एक शिक्षक की तरह अलग-अलग भूमिका निभाती है। mother's डे या मातृ दिवस एक ऐसा दिन होता है जो कि पूरी तरह से दुनिया भर के सभी माताओं पर न्यौछावर होता है। देखा जाए तो mother's डे या मातृ दिवस के दिन परिवार की एक बहुत ही महत्वपूर्ण सदस्य माँ के साथ साथ उनकी मातृत्व मातृत्व बंधन और समाज में माताओं के प्रभाव को सम्मान करने वाला एक उत्तम उत्सव होता है। इसे दुनिया के प्राय सभी हिस्सों में स्थित देशों में विभिन्न दिनों में मनाया जाता है। देखा जाए तो इसे आमतौर पर मार्च या मई के महीनों में ही मनाया जाता है। दोस्तों, भारत में mother's डे हर साल मई के दूसरे रविवार को मनाया जाता है और इस बार यह दूसरा रविवार 10 मई को आ रहा है। जी हाँ दोस्तों, इस बार 2020 में भारत में 10 मई को mother's डे मनाया जाएगा। दोस्तों, इसे माँ को सम्मान देने के लिए मदरिंग संडे, जो कि ईसाइयों का त्यौहार है, के रूप में भी मनाया जाता है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि दुनिया में अलग-अलग दिनों और विभिन्न रूपों के कारण मातृ दिवस मनाया जाता है? यह दिन ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, भारत, चीन, कनाडा, दक्षिण अफ्रीका, अमेरिका और यूरोपीय देशों जैसे अधिकांश देशों में मनाया जाता है।
लेकिन एक अपवाद यह है कि कुछ अरब देशों और कुछ यूरोपीय देशों में मार्च के महीने में यह दिन मनाया जाता है। mother's Day की शुरुआत 20वीं शताब्दी में एक अमेरिकी व्यक्ति एना जार्विस ने की थी, जो संयोग से कभी माँ नहीं बन पाई। इनका जन्म अठारह में हुआ था। जब वह 12 साल की थी तो उसने अपनी माँ एन मैरी जार्विस को प्रार्थना करते हुए सुना कि उसे उम्मीद है कि जीवन के हर क्षेत्र में मानवता की सेवा करने वाली माताओं को पहचानने के लिए कोई ना कोई दिन जरूर बनेगा। वह उस प्रार्थना को नहीं भूली। एन मैरी की प्रार्थना मातृत्व के बारे में कोई उदासीन भावना नहीं थी। यह उनकी सामाजिक और शांति, सक्रियता और सामुदायिक कार्यों में निहित था। उसने वेस्ट वर्जीनिया में चर्चों में mother's Day वर्क क्लबों का गठन किया, जहां वह रहती थी। अमरीकी गृह युद्ध के बाद उन्होंने अलग अलग राजनीतिक मान्यताओं के सैनिकों और नागरिकों को साथ लाने के लिए मदर्स फ्रेंडशिप डे का आयोजन किया। यह शांति और दोस्ती को बढ़ावा देने के लिए कई वर्षों के लिए एक वार्षिक कार्यक्रम बन गया। 1907 में एन मैरी की मृत्यु होने के दो साल बाद उनकी बेटी एना ने अपने चालीसवें वर्ष में अमेरिका में mother's Day की स्थापना के लिए एक आक्रामक अभियान शुरू किया। कुछ ही वर्षों में उन्हें सफलता मिली और 1914 में यह अमेरिका में आधिकारिक अवकाश बन गया। माताओं को सम्मानित करने वाले मौजूदा समारोह को फिट करने के लिए तारीख बदल दी। उदाहरण के लिए, यूनाइटेड किंगडम में मदरिंग संडे लेंट का चौथा रविवार है। अठारह में जब एना केवल आठ साल के थे, एक और अमेरिकी ने पहले ही mother's Day की पैरवी की थी। वह कवि, लेखक, संपादक और राजनीतिक कार्यकर्ता जूलिया वार्ड होवे थे, जिन्होंने पूछा कि 2 जून को मातृ दिवस के रूप में मनाया जाए। उनके प्रयास असफल रहे, लेकिन 1870 में लिखी गई उनकी appeal to womanhood throughout the world आंशिक रूप से अमेरिका के लंबे और खूनी गृह युद्ध की प्रतिक्रिया के रूप में मातृ दिवस उद्घोषणा के रूप में जाना जाने लगा। 1908 में वापस एन्ना जार्विस नामक की ही एक महिला ने अपनी मां के लिए 1905 में ग्राफ्टन, वेस्ट वर्जीनिया में अपनी मां के लिए एक स्मारक का आयोजन किया था। इस दिन को छुट्टी का दिन बनाने के अनुरोध को शुरू में इनकार कर दिया गया था, लेकिन जार्विस के प्रयासों के कारण 1911 तक सभी अमेरिकी राज्यों ने छुट्टी का पालन करना शुरू कर दिया। अमेरिकी राजनेता और वकील वुड्रो विल्सन ने 1941 में माताओं को सम्मानित करने के लिए राष्ट्रीय अवकाश के रूप में मई के महीने में दूसरे रविवार को घोषित एक घोषणा पर हस्ताक्षर किए। इसलिए मातृत्व को सलाम करने के लिए, समाज में माताओं के प्रभाव को बढ़ाने के लिए, बच्चों को मातृत्व बंधन बढ़ाने के लिए मातृ दिवस मनाया जाता है। दोस्तों, एक माँ सिर्फ एक महिला माता पिता नहीं होती है जो नौ महीने तक अपने गर्भ में पल रहे बच्चे का गर्भ धारण करती है, बल्कि वह भी जो अपने जीवन के अनुभव को अपने बच्चों के भविष्य को सुन करने के लिए लगा देती है। माँ वह है जो अपने बच्चे की देखभाल करने में अपने जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा बलिदान कर देती है। हम सभी की माताएं हैं, इसलिए हम सभी को मिलकर इस दिन को मनाना चाहिए। और यह समय है कि हम विरासत, समाज के पहलुओं, चुनौतियों का सामना करें जो हर रोज़ माँ सामना करती है। दोस्तों, mother's डे के अवसर पर हम में से कई पहले से ही उपहार, ग्रीटिंग कार्ड, केक, फूल का ऑर्डर देते हैं या हमारी माताओं को अपने प्यार और स्नेह को व्यक्त करने के लिए बाहर ले जाने के लिए एक विशेष योजना बनाई जाती है। हम में से अधिकांश हर साल अपनी माताओं को यह बताने के लिए एक ही पैटर्न का पालन करते हैं, वह हम में से हर किसी के लिए कितनी खास है। ब्रिटेन, चीन, Bharat, America, Mexico, Denmark, Italy, Finland, तुर्की, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, जापान और बेल्जियम जैसे कई देशों में mother's डे पूरे उत्साह और अपने विशेष माता के साथ समय बिताने की खुशी के साथ मनाया जाता है। उपहार आदि देकर उन्हें और भी खुश किया जाता है। माँ इस पृथ्वी पर सबसे अच्छा उपहार है। क्या आप जानते हैं, इस साल mother's डे सौ साल का हो गया है। यह वह दिन है जब हम अपनी माताओं के लिए देखभाल, प्यार, कड़ी मेहनत और प्रेरक विचारों को महसूस कर सकते हैं और उसके महत्व को समझ सकते हैं। वह हमारे जीवन का एक महान व्यक्ति है जिसके बिना हम एक साधारण जीवन की कल्पना तक नहीं कर सकते हैं। वह एक है जो हमारे जीवन को अपने प्यार के साथ इतना सरल और आसान बना देती है। माँ एक ऐसा सरल और एकल शब्द है जिसे हम परिभाषित नहीं कर सकते हैं और पूरा ब्रह्मांड इसमें बसता है। वह एक ऐसा व्यक्ति है जो कभी भी बच्चों से कुछ वापस नहीं चाहती है। वह केवल अपने बच्चों को एक जिम्मेदार और अच्छा इंसान बनाना चाहती है। हमारी माताएं हमारे लिए प्रेरक और मार्गदर्शक बल हैं जो हमें हमेशा आगे बढ़ने और किसी भी समस्या को दूर करने में मदद करती है। तो दोस्तों, आप अपनी माँ को पूरा सम्मान दीजिए, उनकी पूरी इज्जत कीजिए और हर दिन नहीं तो कम से कम इस दिन को पूरे उत्साह के साथ मनाएं। उन्हें कुछ ना कुछ स्पेशल ज़रूर फील कराएं, उनसे काम ना कराएं इस दिन, उनकी काम में हेल्प करें, उनके लिए बाहर से खाना मंगवाएं या बाहर उन्हें खाना खिलाने ले जाएं, उन्हें गिफ्ट दें या किसी भी तरीके से आप उनके साथ पूरा का पूरा दिन टाइम स्पेंड करें। जबकि यह संडे को है, आपकी छुट्टी भी है, तो किसी भी ना किसी भी वे में आप उनके साथ इस दिन को मनाएं, उन्हें अच्छा लगेगा। कम से कम तीन सौ पैंसठ दिन में से एक दिन तो आप अपनी माँ के लिए दे ही सकते हैं। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में मैंने आपको mother's डे के बारे में एक एक जानकारी दे दी होगी। यह क्यों मनाया जाता है, कब मनाया जाता है, भारत में कब मनाया जाता है, इसको मनाने के पीछे क्या कहानी है, ये सारी जानकारी आपको मैंने अच्छे से इस वीडियो में दे दी होगी। फिर भी यदि आपका कोई डाउट है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, सारे फ्रेंड्स रिलेटिव में इसे शेयर करें ताकि उनको भी ये जानकारी मिल सके। और कमेंट बॉक्स में हमें या तो अपना डाउट या मुझे अगले किस टॉपिक पर वीडियो बनानी चाहिए ये बताएं। और दोस्तों, अगर आपको टिकटॉक पर कॉमेडी वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल rkkiyugu2807, जिसकी स्पेलिंग है R double K I Y U G U two eight zero seven, इस चैनल को फॉलो कर सकते हैं टिकटॉक पर और आपको अच्छी और हंसाने वाली कॉमेडी वीडियोस गारंटेड मिलेंगी। और दोस्तों, इसी के साथ यदि आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।